हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज का ये नया वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल और दोस्तों आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे लोडिंग स्क्रीन, जो welcome screen होता है ना, Splash screen, उसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है ना, sketchware प्रो में बनाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, ठीक है, क्योंकि दोस्तों आज का इस वीडियो में आपको जरूर कुछ नया सीखने के लिए मिलेगा। तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को लाइक करते हुए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करते हुए वीडियो को स्टार्ट मारते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए, मैंने sketchware प्रो को ओपन किया है और यहाँ पर एक प्रोजेक्ट फाइल है लोडिंग स्क्रीन का। और दोस्तों ये प्रोजेक्ट फाइल में आपको तीन अलग-अलग लोडिंग स्क्रीन देखने के लिए मिलेगा, डिफरेंट डिफरेंट का। और दोस्तों ये जो प्रोजेक्ट फाइल है मैं आप लोगों के साथ शेयर भी करूंगा, ठीक है। दोस्तों मैं आपको ये रन करके इंस्टॉल करके दिखा देता हूं दोस्तों, उसके बाद हम मेन बात करेंगे, ठीक है। दोस्तों इसमें तीन डिफरेंट डिफरेंट जो लोडिंग स्क्रीन है, आप इसको एडिट कर सकते हैं, सीख सकते हैं किस तरीके से बनाया गया है दोस्तों, आप सीख सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, ठीक है। आप और भी अच्छा अच्छा बना सकते हैं, बनाना बहुत ज़्यादा इजी है दोस्तों। ये देखिए मैं इसको ओपन किया और यहाँ पर दोस्तों जो है एनिमेशन सेट किया गया है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी जो है एनिमेशन सेट किया गया है दोस्तों, ये देखिए। और ये जो है दोस्तों लोडिंग हो रहा है, यहाँ पर परसेंटेज का हिसाब से ये लोडिंग हो रहा है दोस्तों। ये प्रोग्रेस बार है, उसके बाद ये सिक बार है, ठीक है। परसेंटेज का हिसाब से दोस्तों लोडिंग हो रहा है। यहाँ पर टोटल डिफरेंट डिफरेंट दोस्तों आपको तीन जो है लोडिंग स्क्रीन आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। दोस्तों आप इसको जो है ना एडिट कर सकते हैं, आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है, जैसा मर्जी आप इसको एडिट कर सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। उससे पहले दोस्तों आपको ये जो ऑब्जेक्ट एनिमेटर है ना, ये जो कंपोनेंट है ना दोस्तों, ठीक है, ये जो ऑब्जेक्ट एनिमेटर है ना, ये आपको समझना पड़ेगा। इस कंपोनेंट के बारे में आपको पूरा जानकारी होना चाहिए, ठीक है। अगर आप इसके बारे में पता लगा लेते हैं इससे क्या-क्या होता है, तो दोस्तों आप जैसा मर्जी वैसा आप लोडिंग स्क्रीन बना सकते हैं, एनिमेशन सेट कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ दोस्तों आप किस तरीके से इसमें एडिट वगैरह कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। ऑब्जेक्ट एनिमेटर ये जो कंपोनेंट है ना दोस्तों, इससे आप विडगेट को एनिमेट कर सकते हैं, जैसा जैसा मर्जी आप वैसा ही आप कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों ये जो नंबर वगैरह दिया गया है, आप इसको चेंजेस करके भी आप एनिमेशन को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों दिया गया है रोटेट अगर आप करना चाहते हैं, ठीक है, अल्फा है तो यहाँ पर आप चेंज करके आप एनिमेशन को सेट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं इसको आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं टेन करता हूँ और यहाँ पर मैं इसको टेन कर देता हूँ दोस्तों, ठीक है।
और उसके बाद दोस्तों मैं आपको ये रन करके दिखाता हूँ, जो है एनिमेशन पूरा का पूरा चेंज हो गया। ठीक है दोस्तों, जो ऑब्जेक्ट एनिमेटर जो कंपोनेंट है ना, आप उसको बारे में आप पूरा जानकारी ले लीजिए। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप जैसा मर्जी एनिमेशन बना सकते हैं। ठीक है, आप लोडिंग स्क्रीन बना सकते हैं दोस्तों, अच्छा अच्छा लोडिंग स्क्रीन आप बना सकते हैं, एकदम इजी हो जाएगा। और दोस्तों ये जो प्रोजेक्ट फाइल है ना, ये देखिए दोस्तों, ये जो प्रोजेक्ट फाइल है ना, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। मैं इसको बैक करता हूं दोस्तों और मैं आपको दोबारा दिखाता हूं। ये देखिए, ये देखिए, ठीक है, मैंने बस नंबर चेंज किया और यहाँ पर देखा पहले इस तरह का हो रहा था तो अभी ऐसा करके आ रहा है। ठीक है, एकदम दोस्तों डिफरेंट चेंज हो गया है। ठीक है, और दोस्तों ये जो प्रोजेक्ट फाइल है, अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए, वहाँ पर मैं इसका प्रोजेक्ट फाइल का डाउनलोडिंग लिंक दे दूंगा, आप डाउनलोड कीजिए। ठीक है, डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आप इसको देखिए, सीखिए किस तरीके से ये काम कर रहा है, यहाँ पर क्या-क्या ब्लॉक सेट किया गया है और किस तरीके से सेट किया गया है। ठीक है, कैसा काम कर रहा है दोस्तों आप देखिए, सीखिए। ठीक है, इसको आप एडिट कीजिए। ये नंबर वगैरह को अगर आप चेंज करेंगे ना दोस्तों, एक मिनट दोस्तों, ये जो नंबर वगैरह है ना, इसको अगर आप चेंज करेंगे तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट दोस्तों आपको एनिमेशन देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, आप इस नंबर को चेंज कीजिए, उसके बाद इंस्टॉल कीजिए, दोबारा ओपन कीजिए, चेंज कीजिए, इंस्टॉल करके देखिए। ठीक है, फिर चेंज कीजिए, फिर से इंस्टॉल करके देखिए, आपको यहाँ पर अलग-अलग एनिमेशन देखने के लिए मिलेगा और आप आसानी से सीख जाएंगे। ठीक है, ये जो ऑब्जेक्ट एनिमेटर है ना, इसके बारे में आप सीख जाएंगे दोस्तों। आप जो है ना एक्सपेरिमेंट करते रहिए। ठीक है, और इस प्रोजेक्ट फाइल को डाउनलोड कीजिए, चेक कीजिए, एडिट कीजिए, सीखिए, देखिए। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप अपने लिए इससे भी और भी अच्छा अच्छा लोडिंग स्क्रीन आप बना सकते हैं। ठीक है, बनाना बहुत ज़्यादा आसान है दोस्तों इसमें।
दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन है आपका, कोई भी सवाल है तो जरूर comment कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह का ज़बरदस्त इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।